भारत के साथ आप करना छोड़ेंगे तो आप तरक्की कर सकेंगे, वरना पॉसिबल नहीं है। आपको आप कह रहे हैं कि आपको अमेरिका ने ये कहा, चाइना ने ये कहा, तो आप तो एक और चीज बड़ी बात भूल गए हैं कि आपको तो आज अफगानियों ने कहा कि भी हमारी हमारे बिहाफ पे पैसा मांगना छोड़ दो। अब मैं jaishankar साहब का कंपेयर करूंगा तो कंपैरिजन उनका बिलावल भुट्टो के साहब के बनते ही नहीं है। मैं बड़े मैं मैं देखता रहा हूं jaishankar साहब की एक एक वर्ड को मैं देखता रहा हूं। आपका नाम वो लेते इस तरीके से हैं कि द स्टेट्स द्वारा स्पॉन्सरिंग टेरर,
अमेरिका में सुना, ये सुना गया है कि बल्कि इस पे हमारा इंडियन मीडिया जो है, हमारे दोस्त बड़े भंगड़े डाल रहे हैं कि जी अ, अमेरिका की जो गवर्नमेंट है उन्होंने पाकिस्तान के डेलीगेशन को सिर्फ चाय बिस्किट और कॉफी वगैरह पिलाई है, जबकि इंडियन डेलीगेशन के लिए उन्होंने अ, होस्ट किया है डिनर। आ, तो ऐसी कोई घबराने की बात नहीं है जी। ऐसी क्या बात हो गई अगर हमें उन्होंने डिनर पे नहीं बुलाया पाकिस्तान के डेलीगेशन का। हम लोग वैसे भी आजकल उपवास रख रहे हैं, आप लोग तो, अ, आप लोगों को समझ आ गई होगी कि हम लोग आजकल वैसे ही कुछ खा नहीं रहे, हमारे हलक से कुछ उतर ही नहीं रहा, हम इतने परेशान है कि हम क्या बताएं आपको फ्लड की वजह से। और फिर जिस दिन कंट्रीज ने हमें वादा किया था कि वो हमें फंड देंगे, अभी तक फंड पहुंचा ही नहीं, पता नहीं पैदल आ रहा है, ऊंट के जरिए आ रहा है, घोड़े पर आ रहा है, कैसे भेज रहे हैं कि अभी तक पहुंचा नहीं है। तो इसलिए भी हमारे।
तो दोस्तों आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, आप देख सकते हैं यहाँ पर बात कर रहे हैं साजिद तरार, जो काफ़ी सेंसिबल बातें करते हैं। हाल फिलहाल में अगर पाकिस्तान के पैनलिस्ट में अगर आप देखेंगे तो साजिद तरार बहुत सेंसिबल बातें करते हैं। साजिद तरार आगे वीडियो में क्लियरली बोल रहे हैं कि भैया सबसे पहले तो आप पाकिस्तान का कंपेयर भारत से करना छोड़ दो अगर आपको आगे बढ़ना है तो। और आगे ये बात भी हो रही है जिस तरीके से हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस jaishankar का ग्रैंड सेलिब्रेशन और ग्रैंड ऑनर मिला है, उनको पेंटागन ने दिया है, उसके कंपेयर में बिलावल भुट्टो का कंपेयर किया जा रहा है जो कि बिल्कुल गलत है। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में एक्सप्लेन करूंगा इस टॉपिक के बारे में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए।
एक्सटर्नल अफेयर्स के हेड हैं, उन्होंने पाकिस्तान के बारे में कहा है जी कि पाकिस्तान अपनी माइनॉरिटीज जो हैं उनके वहाँ जो कन्वर्जन हो रही है वो बंद होनी चाहिए। और, और, और उधर से चाइना जो है उसने अमेरिका को कह दिया है कि भाई तुम कुछ पाकिस्तान के लिए करो, जो फ्ल-, फ्लड हिट, अ, जो एरिया है पाकिस्तान के लिए। अ, आप वाशिंगटन डीसी में आप बैठे हुए हैं, ये पाकिस्तान के बारे में वाशिंगटन डीसी में ये पिछले एक हफ्ते में 10 दिन में क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, अ, लोग बहुत शौक से देख रहे हैं। बल्कि आज ही doctor jaishankar, secretary of state Antony Blinken से भी उनकी मुलाकात हुई है। तो ये जो डेवलपमेंट है कि इंडिया का पाकिस्तान पे प्रेशर डालना कि जी पाकिस्तान, अ, जो है वो, अ, माइनॉरिटीज को वहां पे क्यों बढ़ रही हैं, और दूसरा उन्होंने, अ, अ, अमेरिका पाक ताल्लुकात के ऊपर भी कहा है कि इस ताल्लुकात, अ, का किसी मुल्क को भी कोई फायदा नहीं हो, तो आप कैसे देखते हैं सर इसको?
कि मैं यहां पे दो चीजें देख रहा हूं, बिलावल भुट्टो साहब भी आज वाशिंगटन डीसी में है और jaishankar साहब भी वाशिंगटन डीसी में है। मैं दोनों की एक्टिविटीज को देख रहा हूं।
कि दोनों किन को मिल रहे हैं, क्या हो रहा है। तो एप्पल टू ऑरेंजेस है, आप उनको नहीं कर सकते, बिल्कुल कंपेयर ही नहीं कर सकते। मैं बल्कि मेरी रिक्वेस्ट होगी कि फ्यूचर में आ, हमारा कंपैरिजन भारत के साथ आप करना छोड़ेंगे तो आप तरक्की कर सकेंगे, वरना पॉसिबल नहीं है। आपको आप कह रहे हैं कि आपको अमेरिका ने ये कहा, चाइना ने ये कहा, तो आप तो एक और चीज बड़ी बात भूल गए हैं कि आपको तो आज अफगानियों ने कहा कि भी हमारी हमारे बिहाफ पे पैसा मांगना छोड़ दो। आज आपको जो उनके फॉरेन डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर हैं शेर मोहम्मद साहब, उन्होंने कहा है कि आप हमारे बिहाफ पे पैसा मांगना छोड़ दो, बल्कि हमारे पास प्रूफ मौजूद हैं को जो ड्रोन आके उड़ते हैं अफगानिस्तान से वो कहां से आते हैं और कितने मिलियंस उनसे कमाए जा रहे हैं। आप बात कर रहे हैं कि इस वक्त आपको इंडिया कह रहा है, आपके तो जो लोग आपने इतना अरसा पाले हैं, जिन लोगों की वजह से आपने अपने मुल्क का सत्यानाश कर दिया है, आज तो वो भी आपके खिलाफ बोल रहे हैं। इस दर हकीकत ये आपकी बैड गवर्नेंस है, आपकी फॉरेन पॉलिसी में इंटरेस्ट का फुकदान है, आपकी नॉन सीरियसनेस है, आप लोग करप्शन में इतने डूब चुके हैं कि अब वो आपका एक एक करके हर जो साथी है छोड़ता जा रहा है। अब मैं jaishankar साहब का कंपेयर करूंगा तो कंपैरिजन उनका बिलावल भुट्टो के साथ के बनते ही नहीं है कि एक तो एक्सपीरियंस है और दूसरा भारत की एक स्ट्रॉन्ग लॉबी जो उनके पीछे है। टोनी ब्लिंकन साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस, आप मुझे ये बताएं बिलावल भुट्टो साहब कर सकते हैं या उनको बराबर खड़ा किया जा सकता है? आप आज बात कर रहे हैं, मैं ये बताना चाहूंगा चीमा साहब, इस वक्त आपका जो jaishankar साहब और उनका जो आंटराज है वो पाकिस्तान का उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के, नेशंस के अंदर नाम ही नहीं लिया। इस वक्त जो मैं जो मैं जो भारत भारत के जो देख रहा हूं डेलीगेशंस, वो पाकिस्तान का नाम लेना समझते हैं हम अपने आप को डिग्रेड करेंगे। Pakistan is too small to talk about, this is what the mood है उनके उनका ज़हन में। They compare themselves with the China, they compare themselves with the Russia, they compare themselves with the with America. आपका आपका आपके साथ वो कंपेयर नहीं अपने आप को करते, ना वो आपका नाम लेना चाहते हैं। ये जो आप उनकी बात कर रहे हैं ना, मैं बड़े मैं मैं देखता रहा हूं jaishankar साहब की एक एक वर्ड को मैं देखता रहा हूं, आपका नाम वो लेते इस तरीके से हैं कि the states those are sponsoring terrorism, states those are involved in in terrorism. वो पाकिस्तान का नाम नहीं अब लेते, वो कहते हैं कि पाकिस्तान का नाम लेने से we will downgrade them ourself. तो दर हकीकत इस वक्त अगर देखा जाए तो एप्पल टू ऑरेंजेस है। इस वक्त भुट्टो हमारे बिलावल भुट्टो साहब का एक हैंडलर है, वो उनको ऑपरेट कर रहा है, वाशिंगटन डीसी में सारी मीटिंग्स वो करा रहा है, और वो बंदा जाती तौर पर बताएं इस वक्त अफसोस के साथ मैं कहूंगा कि आपके साथ आपकी Lobby does not exist. Lobby अगर अमेरिका में काम कर रही है किसी पाकिस्तान की, पाकिस्तानी की, तो वो सिर्फ इमरान खान का पच्चीस हजार डॉलर महीने की लॉबी काम कर रही है। आपकी गवर्नमेंट की कोई लॉबी नहीं है। बिलावल भुट्टो साहब को एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन है जो ऑपरेट कर रहा है, पता नहीं वो उसका क्या इंटरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर। वो जो चार पांच टूटी फूटी मुलाकातें करा रहा है वो पाकिस्तानी करवा रहा है, वरना आपका कोई भी इस वक्त नहीं है। या फिर बिलावल भुट्टो की वालदा के रिलेशनशिप है यहाँ पे पुराने है। मुझे ये बताएं, एक कंट्री कंट्री जो बिल्कुल तबाह हो चुका हो, जो अभी बड़ी मुश्किल से रेस्क्यू हुआ हो फाइनेंशियली, उस मुल्क के दो लोगों को आने की क्या जरूरत थी यहाँ पे? कोई जस्टिफाई कर सकता है इसको? एक आदमी भी ये बात कर सकता था। दर हकीकत ये बात स्काई पे भी हो सकती थी यूनाइटेड नेशंस में। जो मुल्क तबाह हो चुका है, जिसकी तबाह कारियां अभी दस साल अगले चलेंगी वहां पे, जहां का डॉलर अभी कभी ढाई सौ का होता है, कभी तीन सौ की तरफ जाता है, उस मुल्क के ये जो ये ये रूलिंग एलीट, ये इनके लल्ले तल्ले यहाँ पे ये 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 जायज थे यहाँ पे फोटो आप्स अपने ड्राइंग रूमों में लगाने के लिए ये सूट करता है उनको। लेकिन ये कि हकीकत ये है कि जिस करब से या जिस आप एक एक इंसानी अलमिये से गुजर रहे हैं, आप खुद ही उसको नहीं देखना चाहते। पाकिस्तानी ही पाकिस्तानियों को सपोर्ट नहीं करना चाहते, पाकिस्तान को पाकिस्तानी ही नहीं बचाना चाहते, तो दुनिया क्या करेगी आपके साथ? दुनिया क्या करेगी? मेरा जो खदशात है, जो मैं जो बताना चाह रहा था आपको, मैं अर्लियर भी कह रहा था, सलामती काउंसिल जो है इस वक्त, सिक्योरिटी काउंसिल, उसकी अगले दो साल के लिए जो प्रेसिडेंटशिप है या लीडरशिप है वो भी भारत को मिल रही है। जी ट्वेंटी की लीडरशिप भी भारत में जा रही है अगले अगले साल के लिए। आपकी जो टूटी फूटी फॉरेन पॉलिसी है, उन्होंने उसका जनाजा निकाल देना पकड़ के। और आप जो है, आपकी रूलिंग एलीट है जो डुअल नेशनल है, वो उन उनके सेहत पे कोई असर नहीं। आप कहां खड़े? आप मेरी आज की नहीं, मैं आखिरी पॉइंट ऐड करना चाहूंगा। आपकी पोजीशन क्या है? आज आपके प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच की है और आपकी लीक्स के लीक्स के ऊपर उन्होंने कहा है कि मुझे ये बताएं, आपके प्राइम मिनिस्टर हाउस में आइंदा आके मेरे साथ बात बैठ के बात कौन करेगा, किस कॉन्फिडेंस के, किस कॉन्फिडेंस के साथ करेगा? आप एक कमरा सिक्योर नहीं कर सकते तो आप पूरे पाकिस्तान को सिक्योर किस तरह करेंगे आप? और यह भूल जाते हैं आप कि आप टूटे फूटे एटॉमिक पावर भी हैं आप। दुनिया किस तरह बर्दाश्त करेगी आपको? दुनिया किस तरह, किस तरीके से आपसे बात करेगी? आपका क्या मुझे आप ये आप कंपेयर कर रहे हैं बिलावल भुट्टो को jaishankar के साथ। बिलावल भुट्टो की जो हुकूमत है पच्चीस मील रेडियस के अंदर है, फेडरल गवर्नमेंट है ना, उनके मैं बाप की जो सल्तनत है सिंध, मैं उसकी बात नहीं करूंगा। Bilawal Bhutto is a federal minister of the, this current government, and that government's jurisdiction is 25 mile radius with the 72 ministers.
और उनको पता है कि ये एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए आया है, बिलावल भुट्टो के वापस जाने तक पता नहीं इनकी गवर्नमेंट भी होगी या नहीं होगी, तो उनको प्रोटोकॉल किस तरह मिलेगा यहां से?
<laughs> ठीक है।
उनको jaishankar क्या रिस्पेक्ट देगा भाई? आपके प्राइम मिनिस्टर को क्या रिस्पेक्ट मिली होगी? हाँ, फोटो आप मुझे कई दोस्तों ने पूछा है, अमेरिका मेरे तो आठ पिछले अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ मेरी तस्वीरें, आप क्या समझते हैं मेरे उनके साथ कोई वन टू वन रिलेशनशिप है?
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया के पैनलिस्ट साजिद तरार, कमर चीमा बात कर रहे थे कि भारत के साथ अगर आप अपना कंपेयर करते रहेंगे तो आपको दिक्कत <coughs> आएगी, आपको दिक्कत आएगी, ऑब्वियसली आएगी। अब भारत के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं एस jaishankar, उनको पेंटागन, पेंटागन आप जानते हैं अमेरिका की थल सेना, जल सेना, एयर वायु सेना और स्पेस, जितने भी अमेरिका की सेना है सबका मेन प्रमुख पॉइंट है जहां ऑफिस होता है पेंटागन, और एक, एक प्रकार से अमेरिका की मेन एस्टेब्लिशमेंट है। वहाँ पर अमेरिका के ही अच्छे-अच्छे लीडरों को जाने का मौका नहीं मिलता है। दुनिया के तो आप भूल जाएं, भारत के फॉरेन मिनिस्टर, भारत के फॉरेन मिनिस्टर को वहाँ पर जाने का मौका मिला, उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, बहुत अच्छे से मतलब उनका स्वागत किया गया। ये एक अपने आप में भी बहुत बड़ी बात है, आप माने ना माने। इसका मतलब ये है कि अमेरिका भारत के साथ पार्टनरशिप को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस है, वो नॉन सीरियस नहीं है। हालांकि jaishankar ने तो अच्छी खरी खोटी सुनाई अमेरिका को, आपको पता है किस टॉपिक को लेकर। टॉपिक क्या था? टॉपिक था एफ सिक्सटीन को लेकर, जो पाकिस्तान की मदद की जाती है, ये बोला जाता है कि ये कहाँ यूज़ होंगे, ये वो उनको लेकर। और दूसरा टॉपिक था कि भारत में जो यूएस का एक, एक मीडिया है, वॉशिंगटन पोस्ट, गार्जियन, इस तरीके के जो न्यूयॉर्क पोस्ट, इस तरीके के जो मीडिया है, ये एक अलग, एक अलग तरीके से भारत को दिखाते हैं। आपको पता होगा कि भारत में कश्मीर को लेकर उन्होंने किस तरीके से रिपोर्टिंग की। कश्मीर तो छोड़िए, कोविड को लेकर, कोविड में जो दाह संस्कार की फ़ोटो वहाँ पे फ्रंट पेज पे फर्स्ट, मतलब फ्रंट पेज पे छप रही हैं। भारत से ज़्यादा कोविड अमेरिका में फैला था, भारत से ज़्यादा जो मृत्यु हुई थी लोगों की वो अमेरिका में हुई थी। बट अमेरिकन मीडिया ने वहाँ के जो कब्रगाह है उनको तो नहीं दिखाया, लेकिन भारत के ऐसे सीन दिखा रहे थे, ऐसे सीन दिखा रहे थे। ऑब्वियसली उस टाइम पे एक सच्चाई ये भी थी कि था, बट उससे होता क्या है, उससे होता क्या है कि इस तरीके के सीन जो नॉर्मल बंदा है वो देख देख कर उस टाइम पे बीमार पड़ रहा होगा। आपको याद होगा, अभी की तो बात है, कोई बहुत पुरानी बात तो है नहीं, आपको नॉर्मल कफ हो रहा होगा, लेकिन आप वो मीडिया में दिन रात कोविड का देख रहे होगे तो आपको इतनी टेंशन हो गई होगी कि आपने ज़बरदस्ती में पता नहीं कौन कौन सी दवाई खा ली होगी। और ये भी बात सही है कि कोविड उस टाइम पे भारत में बहुत ज़्यादा फैला था, बहुत सारे लोगों की मौत हुई थी, लेकिन उस खबर को इतना निगेटिव तरीके से दिखाया गया था, वॉशिंगटन पोस्ट, गार्जियन, तो आप समझ सकते हो यार, उसको लेकर भी खरी खोटी सुनाई गई। तो jaishankar का एक स्ट्रेट एंड फॉरवर्ड जो रवैया है वो मुझे काफ़ी पसंद आया। आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में, प्लीज़ comment में अपनी राय दें। चैनल।